नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर मार्केट की information पर और लेकर आया अपने मिडनाइट शानदार वीडियो। यहाँ पर वीडियो जो है गेम चेंजर वीडियो है ये, आप पूरा देखें, एक एक चीज़ को मैं आपको नोटिस करवाना चाहता हूँ यहाँ पे। सो सबसे पहले बात कर लेते हैं चाइना की। तो चाइना में आपको आपको इमरजेंसी मोड ऑन देखने को दिख रहा है as a new Covid outbreak are the predicted experts जो कह रहे हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, एक घंटे पहले का न्यूज़ था वो, China experts new Covid outbreak to worsen in the coming days. तीसरा अगर आप देखेंगे तो Covid nineteen variant outbreak latest on virus spread, ठीक है। सो ये नया जो चीज़ है, ये नया वायरस स्प्रेड जो है बेसिकली अभी होने को देखने को मिल रहा है। सो आप थोड़ा सा सतर्क रहें, आप थोड़ा सा बच कर रहें। स्टिल कोविड अभी गया नहीं है। There is a new outbreak and a multiple outbreak in the China is confirmed, is confirmed. और ये यहाँ तक आने में आपको ज़्यादा से ज़्यादा एक महीना लगेगा जब ये आउटब्रेक आपको यहाँ पर भी देखने को मिल सकता है। So this is a new thing which I'm looking. There is a event base, event base, uh, thing जो मार्केट को हिट करेगा एंड मार्केट जो है इससे क्या होगा, थोड़ा सा पैनिक क्रिएट करेगा एंड मार्केट जो है वहां से थोड़ा सा नीचे ड्रैग करने की कोशिश करेगा। ये आपको बता देता हूँ, मार्केट नीचे ड्रैग करने की वापस कोशिश करेगा इस थ्रेटन से, बिकॉज ये जो न्यूज़ है पहले चाइना में चल रही थी लेकिन अभी इंडिया में काफ़ी वायरल होने को स्टार्ट हो गई है एंड मार्केट ने इसको रीड कर लिया है। अब मार्केट ने जब रीड कर लिया तो एक बार के लिए तो आपको करेक्शन से गुजरना ही पड़ेगा। सो मंडे मार्केट अगर पॉजिटिव स्टार्ट हो रहा है, अगर मंडे मार्केट पॉजिटिव स्टार्ट हो रहा है तो ये समझ लेना कि चाइना की न्यूज़ का हमारे ऊपर में कोई असर अभी तक नहीं देखने को पड़ेगा जब तक कि वो इंडिया में आउटब्रेक ना करे, समझ गए। लेकिन अगर यही चीज़ कल के टाइम पे अगर ड्रैग देखने को मिलती है और एफ I I D I की सेलिंग देखने को मिलती है यहाँ से, सो समझ लेना मार्केट पैनिक क्रिएशन कर रहा है और मार्केट नीचे जाएगा। डरने की कोशिश ना करना, ठीक है। ऐसा मत सोचना कि सारा माल बेच के निकल जाओ, ठीक है। पहले मार्केट को पहली बार के लिए अगर कल के कल करेक्शन हो रहा है तो कल के लिए करेक्शन ऑलरेडी हो जाएगा, तुम्हें पता भी नहीं चलेगा और तुम शेयर को बेचकर निकलने की कोशिश करोगे, ठीक है। मार्केट से निकलने की जरूरत नहीं है, मार्केट से एग्जिट होने की जरूरत नहीं है। अभी जैसे तीन आउटब्रेक अगर ग्लोबली अगर लोगों ने झेल लिए हैं, उसके बाद भी सारी चीज़ें सही हैं, उसके बाद भी मार्केट अपने हाई बना रहा है, चाहे वो यूएस का मार्केट हो, चाहे चाइना का मार्केट हो, चाहे इंडिया का मार्केट हो, सारे के सारे मार्केट हाई बनाए हुए हैं, हाई रिकॉर्ड अपना ब्रेक किया हुआ है पिछला। सो ये this going to be changer. So हमें क्या करना है, हमें उन शेयर्स पे नज़र रखनी है जो बेसिकली आपको अच्छे प्राइसेस में मिल सकते हैं या फिर जिनके अंदर में कोई इवेंट बेस्ड चीज़ है जिसकी वजह से वो करेक्शन में नहीं जाएंगे, बिकॉज इवेंट उनका लेटेस्ट इवेंट उनको बचाएगा। सो सबसे पहला शेयर मैं लेना चाहूँगा अपोलो टायर्स लिमिटेड का। अपोलो टायर्स के अंदर में आपको देखिए एक हाई के बाद में एक, एक करेक्शन देखने को मिला। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दो सौ बाईस रुपये का था, उसके बाद दो सौ बयालीस तक गया। तो ये भी उसी फेज से गुजर रहा है, उसी अंडर प्रेशर सेलिंग से गुजर रहा है, प्रॉफिट बुकिंग से गुजर रहा है, जिससे सारे शेयर गुजरे हैं, ठीक है। सो मैंने आपको ये बोला कि इन्वेस्टमेंट आप रेडी रखना, this is going to be game changer thing. आपको अपना पोर्टफोलियो अभी के अभी बनाना पड़ेगा।
क्योंकि यही वो सही टाइम है जब आपको आपके शेयर्स जो हैं अच्छे प्राइस में मिलने वाले हैं। अदरवाइज़ के बाद में आपको कोई मौका नहीं मिलेगा। This is the final outbreak ठीक है? एक्सपर्ट के हिसाब से भी ये लास्ट आउटब्रेक है। एक्सपर्ट ने ऑलरेडी बोल दिया था कि एक बार आउटब्रेक और आएगा और ये वही आउटब्रेक है और उसके बाद में उन्होंने कहा था कि this is going to be end उसके बाद में। सो, इस आउटब्रेक के बाद में एंड होने वाला है। सो, आपको पहले बताता हूँ देखिए वैक्सीनेशन ड्राइव इंडिया में ऑलरेडी हो चुकी है हंड्रेड करोड़ लोगों को ऑलरेडी वैक्सीनेशन लग चुके हैं। आने वाले एक महीने के अंदर में हो सकता है कि बीस पच्चीस करोड़ डोज और लग जाएँगे। सो, हम ऊपर की तरफ़ जाते आ रहे हैं हमारे ग्राफ ऊपर की तरफ़ जाता आ रहा है डबल डोज का भी। सो, जल्दी ही हम जो है कंट्रोलेबल स्टे, स्टेज में पहुँच जाएँगे। दूसरा यहाँ पर कोवैक्सीन को जो है अप्रूवल मिल गया था। दूसरा क्या हुआ कि यहाँ पर कैडिला ने भी जो है बच्चों के लिए वैक्सीन बना ली। तो जो बच्चों की वैक्सीन की ड्राइव है उसको भी ड्राइव देखने को मिलेगी वहाँ पर भी ज़्यादा इजाफा देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा ये पॉजिटिव न्यूज़ है हमारे लिए। सो, आपको मैंने कैलकुलेशन समझा दी है सारी। सो अपोलो टायर्स के अंदर में क्या है कि अपोलो टायर्स ने छब्बीस परसेंट का स्टेक करके और एक कंपनी को बुलाया है जो कि है वर्ल्ड फ़ेमस ठीक है, उसका नाम मैं आपको डिस्क्लोज करूँगा पेड ग्रुप के अंदर मैं डिस्क्लोज करूँगा उनका नाम, लेकिन मैं आपको एक हिंट दे देता हूँ अपोलो टायर्स ने जो है बेसिकली एक कंपनी को एक्वायर करा है वर्ल्ड फ़ेमस कंपनी है टायर्स की और उसके साथ में पार्टनरशिप करी है। सो बेसिकली क्या है कि वो अपोलो टायर्स जो है यहाँ से ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है और अपोलो टायर्स को अगर आप देखेंगे तो थर्ड नंबर पर आता है। 1972 के अंदर में ब्रांड स्टैब्लिश हुआ था रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और इक्विटी ठीक ठाक है कंपनी डिविडेंड देती है फेस वैल्यू एक है कंपनी के अंदर में हेल्दी डिविडेंड पे आउट है, आप यहाँ देख सकते हैं बालाकृष्ण इंडस्ट्री एमआरएफ और उसके बाद में अपोलो टायर्स ही जो है आपको देखने को मिल रहा है। ठीक है, उसके बाद अगर आप देखेंगे कि नेट प्रॉफिट तो नेट प्रॉफिट कंपनी ने कंजिक्यूटिव बढ़ाया है। देखिए, यहाँ पर एक क्वार्टर टू के अंदर में कंपनी ने बढ़ा लिया है। क्वार्टर वन के अंदर में जो है कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो नीचे तो चला गया था। उसके अगले क्वार्टर जो अब लेटेस्ट आने वाला है, उसके अंदर भी कंपनी जो है उसको बढ़ा लेगी। ठीक है? बोरिंग्स और रिजर्व को अगर आप देखेंगे तो बोरिंग्स रिजर्व दोनों का आधा आधा है, लेकिन हम ज़्यादातर जाते हैं तो यहाँ पर जाएँगे कि बेसिकली कंपनी ने जो बेसिकली प्रमोटर होल्डिंग है, वो स्टिल अभी तक सेम बनाई हुई है क्वार्टर टू क्वार्टर के अंदर में। एफ़ I ने थोड़ा सेल किया, लेकिन उसको किसने बाय कर लिया? डी I ने बाय कर लिया। डी I ने देखिए कंजिक्यूटिव बाय किया है और जनता के पास तो उतना का उतना ही थोड़ा बहुत इंक्रीमेंट हुआ है पॉइंट थ्री परसेंट का या थर्टी परसेंट का आप कह सकते हैं इंक्रीमेंट हुआ है। तो जनता का पैसा स्टिल सेव है, मैंने कहा था फोर्टी परसेंट से नीचे अगर आप हो तो आप उसके अंदर में एंटर कर सकते हैं। आगे चलते हैं तो गोदावरी पावर एंड इस्पात लिमिटेड जो कंपनी है बेसिकली अभी मल्टी बैगर बनी हुई है। फ़िलहाल ये भी शेयर करेक्शन करके नीचे आ गया। अगर आप देखें तो इसने भी एक हाई बनाया, यहाँ पर एक हाई बनाया चौदह सौ तिरसठ रुपए के आसपास का, फिर गिरा, फिर हाई बनाया चौदह सौ इकतीस का और फिर वापस गिरा। तो ये करेक्शन करने के बाद में आपको ये शेयर भी अच्छे प्राइस में मिल जाएगा। दूसरा ये दे रहा है आपको bonus एंड split दोनों के दोनों दे रहा है, दोनों के दोनों bonus एंड split दोनों दे रहा है आपको। तो यहाँ पर मैं आपको एक बार और दिखा देता हूँ तो आपको देखने को मिलेगा कि डिविडेंड जो उन्होंने साढ़े तेरह रुपये पर शेयर का दिया है, प्लस पाँच रुपये पर शेयर के हिसाब से जो है आपको डिविडेंड देखने को मिला। यहाँ पर आपको देखने को मिला आपको डिवीज़न, Face value split sub division 26 तारीख को ये होने वाला है। bonus आपको 26 तारीख को देखने वाला है। So bonus and sub division दोनों वाला है। सो 10 वाले जो शेयर हैं वो हो जाएँगे पाँच रुपए वाले शेयर, फिर आपको मिलेगा bonus. सो एक के बदले आपके पास हो जाएँगे चार शेयर एक तरीके से। कितने शेयर हो जाएँगे? चार शेयर आपको देखने को मिलेंगे। सो अगर आपके पास सौ शेयर है तो आपको इसके चार सौ शेयर मिल जाएँगे, ठीक है। सो ये आपको रेशियो देखने को मिलेगा। 26 तारीख को ये split हो जाएगा, तो 26 तारीख के लिए आप उससे पहले आप इसको बाय करने की कोशिश ना करें कल के market के दौरान, पहले ये split होने दें इसको कल, नहीं तो फिर परसों के दिन जो है आपको split होते ही उसके बाद के अंदर में आप एंट्री कर सकते हैं। इवेंट बेस है तो market से इसको कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है उसके बाद में, ठीक है। कंपनी के बारे में अगर हम बात करें तो काफ़ी बढ़िया कंपनी है। रिटर्न कैपिटल एम्प्लॉयड और इक्विटी देखिए काफ़ी बढ़िया है, बजाज फाइनेंस की तरह है। और यहाँ पर आपको देख सकते हैं डिविडेंड भी कंपनी देती है, फेस वैल्यू 10 है जो कि हो जाएगी क्या, हाफ, ठीक है। कंपनी का सीएजीआर अगर आप देखेंगे पचपन परसेंट से ज़्यादा का सीएजीआर कंपनी में देखने को मिलेगा। सो पचपन परसेंट से ज़्यादा का सीएजीआर मतलब कंपनी 10 साल के अंदर ही आपको करोड़पति बना देगी अगर आपने महीने में एक लाख बीस हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट किया तो। मार्केट कैप के हिसाब से कंपनी तीसरे नंबर पर आती है और कंपनी ने कंजिक्यूटिव प्रॉफिट दिया है क्वार्टर बाय क्वार्टर और ईयर बाय ईयर। जो कंपनी केवल नेगेटिव जाती थी वो आज हजारों करोड़ रुपए में जो है अभी प्रॉफिट कमाती जा रही है। नीचे चलते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न को अगर आप देखेंगे तो प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग को एज इट इज रखा है, एफआई ने प्रमोटर होल्डिंग को इंक्रीज किया और जनता के पास में केवल है साढ़े तीस परसेंट का, ठीक है। तो यहाँ पर अभी भी जनता सेफ है, तो आप इजीली पैसा इसमें लगा सकते हैं।
सो बेसिकली प्रीमियम सर्विस के अंदर में आप intraday service thousand rupees per month में प्राप्त कर सकते हैं। डेरिवेटिव्स भी थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ में आपको मिल जाएगा और फ्यूचर एंड ऑप्शन और बैंक निफ्टी भी आपको थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ में मिल जाएगा। आपको चूज करना है कि कौन सा ग्रुप आप ज्वाइन करना चाहते हैं। अगर आप तीनों ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपको ये पड़ेगा twenty five hundred per month का तीनों का सब्सक्रिप्शन एक साथ में। अदरवाइज आप सोलो सोलो लेते हैं तो आपको थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ ही पड़ेगा। जो स्पॉट आप ज्वाइन करना चाहते हैं वो आप मेरे को मैसेज कर दें पर्सनली व्हाट्सएप पर, ठीक है। और ये हमारा ग्रुप का नंबर है, आप चाहें तो इस पर मुझे मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पर वन टू ज्वाइन, ठीक है। ये नंबर आप सेव कर सकते हैं। ढाई सौ रुपये पर मंथ का फीस है, जहां पर आपको इसी टाइप की सारी नॉलेज आपको मिल जाती है, कंसल्टेंसी आपको मिल जाती है पूरे एक महीने के लिए। और ये आप एक दिन के अंदर पैसा जो है रिकवर कर सकते हैं कभी भी market के अंदर नीचे मैंने एंजल ब्रोकिंग zerodha दोनों का लिंक दिया हुआ है। बेसिकली क्यों? क्योंकि दोनों के अंदर आपको अकाउंट खुलाना है। क्योंकि देखिए जब आप ऑप्शन ट्रेडिंग वगैरह करते हैं ना तो आप बैंक्स के साथ में करते हैं तो आपको सौ रुपये पर ट्रांजेक्शन देना होता है, जहां पर इन दोनों के अंदर आपको बीस रुपये पर ट्रांजेक्शन ही लगता है, ठीक है। zerodha के अंदर में लाइफ टाइम brokerage फ्री है, आपको brokerage नहीं देना होता, दो सौ रुपये बस साल का देना होता है। एंजल ब्रोकिंग के अंदर आपको दो सौ रुपये भी नहीं देना होता, अकाउंट ही फ्री है। और आप में इसको तीन गुना मार्जिन मिल जाता है आपको एंजल ब्रोकिंग के अंदर में, ठीक है। एक महीने के लिए brokerage आपको फ्री मिलती है और एक महीने के लिए जो है आपको मार्जिन ब्लॉक भी फ्री मिलता है कि अगर आप किसी ऑप्शन के शेयर को अगर आप सेल करते हैं तो डेढ़ लाख रुपए जो आपको ब्लॉक करने पड़ते हैं किसी भी शेयर को बेचने के लिए, वो एंजल ब्रोकिंग के अंदर में आपको फ्री मिलता है, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट, अकाउंट भी फ्री और brokerage भी एक महीने के लिए फ्री। तो आप चाहें तो दोनों के अंदर अकाउंट खुला सकते हैं। नीचे दोनों का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, कभी आप किसी से भी ट्रेडिंग कर सकते हैं, कभी एंजल से, कभी zerodha से।
एज पर योर कन्वीनियंस, ठीक है। लेकिन दोनों में अंदर अकाउंट खुलाएंगे तो आपका brokerage जो है वो बिल्कुल मिनिमम हो जाएगा, वो भी एक टाइप की जो है आपका प्रॉफिट ही है, सेविंग्स भी आपका एक तरह का प्रॉफिट ही है जो आपको दिखता नहीं है, इनविजिबल होता है, लेकिन आप पे करते रहते हैं उसको आपके अदर बैंक अकाउंट्स के साथ में, जिसके अंदर आपका डीमैट अकाउंट खुला हुआ है या फिर और अदर डीमैट्स अकाउंट्स के अंदर में। सो नीचे दोनों के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां जाके आप दोनों का आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, दोनों के अंदर आप अकाउंट खुला सकते हैं। कोई भी दिक्कत आती है आप मुझे आप डीएम कर सकते हैं इसी नंबर पे। So guys thank you so much.